अस्सलामू अलेकुम फ्रेंड्स मैं आप सबको वेलकम करता हूँ आज साकी नाका के बिलाल भाई के बकरों को देखने के लिए ये काफी एक्स्ट्रीम कॉलिटी में इनके बकरे हैं खास करके पंजाबी, हैदरबादी, सोज़त, मालुवा आपने ये सारी बीड्स के बकरे तो बहुत बार देखे होंगे, पर जो बकरे इनके पास हैं, वो बहुत ही एक्स्ट्रीम कॉलिटी में हैं, आज जब मैं गया था, जब मैंने ये फिल्मिंग की, ये मेरे लिए खुद के लिए भी एक हिस्टॉरिकल मॉमेंट था, जो मैंने बकरो को देखा, इन बकरो के अलावा इनके पास मीडियम रेंज के बकरे भी हैं, जैसे के मैंने अपने पहले वीडियो में भी बताया था, इनके पास all together around 200 गोट्स है, इन इस फार्म फोर सेल, मैं उनके दोनों नमबर इस वीडियो के स्टार्ट में आप लोगों को दे जार्व आँ, यह जो मैं अभी दाव झाओ रहा हम, यह पहला वीडियो है इनका, इसके बाद में उनके दो और वीडियो दालूंगा, एक वीडियो होगा, उनके कजिन के साथ जो मैंने इंटर्विव्व किया है वह और एक होगा वीडियो, जिसमें मैंने उनके मिडल रें की दूरी पे है लाइक मैं इदर का एड्रेस साकी नाका में बिलाल भाई का जो फाम है उसका एड्रेस मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा आप वो भी ले सकते हैं आपको मैं दोनों नंबर भी दे दिया हूं वीडियो के स्टार्ट में सो आप उस पर फोन भी कर सकते मै बहुत ही लखी था जब मैं उनके फाम पे गया मैंने उनके दो कजिन से मिला आज एक अब्दुल्ला एन मूसा से और उनका मैंने एक छोटा सा इंटेव्यू लिया है लेक वो बहुत ही क्यूट है माशाला और उनका दोनों का खुद का एक यूटूब चैनल भी है जिसका नाम है अब्दुल्ला एन मूसा गोट्स जिसमें वो खुद के जो पैट से उनका जो खुद का एक शौक है उसके वो वीडियो बनाते हैं उस पे डालते हैं तो प्लीज आप उनका इंटेव्यू पूरा सुनें आपको बहुत मज़ा आएगा और आप लोग प्लीज उनका जो चैनल है उसको सस्क्राइब करें अब्दुल्ला एन मूसा गोट्स असलामू अलेकुम फ्रेंड्स आज हम लोग आए हैं बिलाल भाई के गोट फार्म पर जो साकी नाका में है और आज हम लोग हमारे दो फ्रेंड से मिलेंगे सो मैं उनी से कहूंगा कि वो अपना इंट हो बद्विशा वा सांडाल सो एंट फ्रेंड्स मैं सॉरी अपने मैं जो मैंने गलती कर दी मैं उसको फिस उधारता हूं और हम लोग हैं की आज अबदुल्ह मूशा गोटफार्म पर जो सकी नाका में है तो इस में अबदुल्ह कौन है बात करते यह Marian कि करते हो फ्री टाइम में अपने घे और गोट्स का कपसे शौक है आपको पिछले तीन साल से आपके अबबा गोट्स पालते थे 25 यह से माशालला तो कौन कौन सी ब्रीड आप देख चुके हो अभी तक माशालला वाउ अभी हम लोग दूसरे भाई से बात करते हैं आपका नाम क्या है मुसा आप कौन से क्लास में हो अच्छा आपको भी गोट्स का बहुत शौक है ओके सो आपकी फेवरेट ब्रीड कौन सी है हेदराबादी हेदराबादी वाई क्यूंकि उसके कान लंबे होते हैं इसके लिए अच्छा और कौन-कौन जैसे मैंने भाई से पूछा था कौन-कौन से ब्रीड हैं आपके पास अभी पंजाबी दोर्सेट हेदराबादी पंजाबी कोटा वाउ और उसमें से आपकी अब दोनों का अलग अलग बखरा भी है गया अच्छा नाम क्या आपके बखरेगा बास और आपके बाई बाई आपका जो यह गोर्साब पालते हो तो यहां पर कित्ते बखरे हैं टोटल अरूंट्र अरूंड टूंडट माशाब्ला एंड आप लोग खिलाते हैं क्या बख सो हम लोग ने आपके बहुत अच्छे बड़े बखरे देखे वीडियो में आप दोनों भी थे सो हम लोग वीवर्स मैं आप लोगों को बोलता हूं यहां पर आल ब्रीट ऑफ गोट्स है जैसे कि आपको देवनार में भी देखने मिलती है पर यहां पर एक्स्ट्रीम कॉलिटी की गोट्स है जो आपको देखने मिलेंगी और हमें काफी अच्छा लगा आज अब्दुल्ला और मूसा से मिलके आप लोगों को और कुछ कहना है क्या बोलिए अच्छा आप लोगों का यूटूब चैनल भी है अच्छा उसका नाम क्या यूटूब अच्छा आप लोग डेली वीडियो दालते हो के वीक में एक बार आप लोग यूटूब करना है नहीं करना करने नहीं करेंगे चले गासिव अब्दुल्ला एं मुसा गोट गोट के यूटूब चैनल को आप लोग सस्क्राइब करें लाइक करें और यह जो अपने पर्सनल बक्रों का कलेक्शन जो दालते हैं यूटूब पे उसको आप जादा से यादा फेमस करें देखिए पंजाब पंदूब ए यूटूब